नमस्कार दोस्तों, लोटस अईरुवेदा इंडिया में आप सभी का स्वागत है। आज हम देखेंगे, शरीर में छिपे रहते हैं यह उन संक्रमन के कुछ लक्षन, इसे नजरन्दाज करने की ना करे गलती। STI की समस्या आजकल के समय में काफी आम हो चुकी है। STI होने पर कई तरह के लक्षन दिखाई देते हैं, लेकिन कुछ लक्षन ऐसे भी है जो ना तो दिखते हैं और ना ही लोगों को उनके बारे में पता होता है। तो आज हम आपको STI के उनी लक्षनों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिनका पता लगते ही आपको तुरन डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। यहन संचारित संक्रमन एक ऐसी समस्या है, जो यहन संपर्क के माध्यम से एक व्यक्ति से दुसरे व्यक्ति में आसानी से फैलती है। STI की समस्या योनी गुदा के जरिये एक से दुसरे व्यक्ति में ट्रांस्फर हो सकती है। यह समस्या पूरुषोन से महिलाओ या महिलाओं मेंसे पूरुषों में आसानी से फैल सकती है। अधिकतर लोगों को STI की समस्या होने पर तेज जलन प्राइवेट पाट में खुजली और यूरिन पास करते समय दर्थ का एहसास होता है लेकिन इसके और भी लक्षन होते हैं जो दिखाई नहीं देते हैं ऐसे में जरूरी है समय समय पर इसकी जाच कराए कई लोगों में STI के कोई भी लक्षन नजर नहीं आते STI की समस्या का समय पर पता ना लगने के कारण कई तरह की समस्या हो सकती है जैसे बांचपन, कैंसर, आदिन आज हम आपको STI के कुछ ऐसे लक्षनों के बारों में बताने जा रहे हैं जिनका पताने लगने पर आपको तूरन डॉक्टर से संपर करना चाहिए एनल के आसपास गाट बनना बहुत से लोग ऐसे हैं जो एनल के आसपास गाट बनने को पाइल्स की समस्या समझ बैटते हैं लेकिन आपको बता दे कि एनल के आसपास गाटे STI की समस्य होने पर भी बन सकती है ऐसे में जरूरी है कि आप इसकी पहले जांच कराए ताकि इसका इलाज अच्छे से किया जा सके आखे लाल और चिपचिपी होना आखों में रेडनेस और चिपचिपा हट को भूछ से लोग मौसमी संक्रमन समझ बेटते हैं लेकिन इस बात पर ध्यान देना भी काफी जरूरी है कि ये STI का लक्षन भी हो सकता है यह लक्षन तब दिखाई देता है जब आप किसी STI संक्रमित व्यक्ति से संपर्क में आते हैं हेर लॉस STI की ऐसी समस्य है जो आपको कभी भी हो सकती है यह माईने में एक बार भी हो सकती है और कभी-कभी साल में एक बार भी STI का लक्षन हेर लॉस भी है ये समस्य होने पर केवल सीर के बाल ही नहीं गिरते बलकि शरी के अन्य हिस्सों से भी बाल गिरने लगते है जैसे आइब्रो, आइलेशेज, हाथ और पेर के बाल जोडों में दर्ध होना STI की समस्य से पिडित कुछ लोगों में जोडों का दर्ध भी देखने को मिलता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जोइंट्स की लाइनिंग में कुछ एंटीजन होते हैं जो STI के बैक्तिरिया में भी पाये जाते है STI होने पर जोइंट्स में से सेफ्टिक इंफेक्शन का सामना भी करना पड़ सकता है इससे जोइंट्स में सुर्जन भी आ सकती है दोस्तों, अगर हमारे वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना और देखते रहें लोटस अईरुवेदा इंडिया